सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर के युद्ध के बाद अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में उड़ीसा, बंगाल और बिहार की दीवानी प्राप्त हुई, यानी यूं कहें कि कंपनी का भारत पर सीधा नियंत्रण स्थापित हो गया। तो सत्रह सौ चौंसठ से लगभग बहत्तर तक अधिकारियों ने, जो कंपनी के अधिकारी थे, कर्मचारी थे, उन्होंने बंगाल ही नहीं बल्कि जहां जहां बंगाल, ब्रिट, इसके अलावा मद्रास, इसके अलावा बंबई, हर प्रेसिडेंसी में बहुत सारी लूट खसोट मचा रखी थी। तो भ्रष्टाचार के मामले भी दिन ब दिन बढ़ रहे थे। यही कारण है कि मजबूर होकर ब्रिटिश संसद को ईस्ट इंडिया कंपनी के मामले की, यानी जो मामलों थे उसकी जांच करानी पड़ी। ब्रिटिश सरकार ने यह महसूस किया कि भारत में कंपनी की गतिविधियों पर नियंत्रण रखना जरूरी है। यही कारण है कि इसके फलस्वरूप सत्रह सौ तिहत्तर में एक नियंत्रण कानून यानी रेगुलेटिंग एक्ट बना। भारत के मामले में ब्रिटिश सरकार का यह पहला सीधा हस्तक्षेप था। इस समय तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड नॉर्थ थे, जिन्होंने एक सीक्रेट कमेटी की सिफारिश पर यह से तेरह सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया। इससे कंपनी के हाथों से राजनीतिक सत्ता छीन लेने के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार ने यह कदम उठाया था। कंपनी, एक भूमिका मैं आपको बता दूं कि कंपनी के संपूर्ण प्रशासन की गतिविधियों की देखरेख हेतु इंग्लैंड में दो संस्थाएं थी, एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स यानी निदेशक मंडल, एक स्वत्वधारी मंडल। तो ये स्वत्वधारी जो मंडल थे यही निदेशक मंडल के सदस्यों को चुना करते थे। अब ये हुआ सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट के तहत निदेशक मंडल की जो कार्यावधि थी वो उसे एक वर्ष से बढ़ाकर चार वर्ष कर दिया गया। साथ में यह भी तय हुआ कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनके कुल सदस्य, तो कुल सदस्य संख्या चौबीस थी, तो उनके कुल सदस्य संख्या के एक बटे चार सदस्य यानी एक चौथाई सदस्य प्रतिवर्ष अवकाश ग्रहण कर लेंगे। इस तरीके से कंपनी के डायरेक्टरों से कहा गया कि वे सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंधी सारे कागज पत्र ब्रिटिश सरकार के सामने रखा करें। इधर कंपनी की कलकत्ता की जो फैक्ट्री का अध्यक्ष था उसे बंगाल का गवर्नर कहा जाता था। अब उसे कंपनी के सभी भारतीय क्षेत्रों का गवर्नर जनरल बना दिया गया, यानी अब बंगाल का गवर्नर बंगाल, बंबई और मद्रास तीनों का तीनों क्षेत्रों का गवर्नर जनरल बन गया। साथ में गवर्नर जनरल की सहायता के लिए चार सदस्यों की एक परिषद यानी काउंसिल भी बनी। हालांकि जो भी निर्णय लिया जाना था वो बहुमत से लिया जाना था। प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स बनाए गए थे। तो इस तरीके से सत्रह सौ तिहत्तर के इस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की भी स्थापना हुई थी। इसके अलावा कंपनी के कर्मचारियों को इस एक्ट के तहत बिना लाइसेंस व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। कंपनी के कर्मचारियों को उपहार लेने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया। जो सुप्रीम कोर्ट बनी थी उसके जो पहले अध्यक्ष बनाए गए थे, यूं कहिए कि पहले जो न्यायाधीश बनाए गए थे, सर एलिजाह इम्फे बनाए गए थे। तो इस तरीके से सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया। लेकिन जल्द ही रेगुलेटिंग एक्ट की खामियां भी उभर कर सामने आ गई। जो प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग और उसकी परिषद के सदस्य थे, उनके बीच लगातार झगड़े होते थे। क्यों? क्योंकि गवर्नर जनरल खुद को श्रेष्ठ समझता था, लेकिन बहुमत के आधार पर ही निर्णय होते थे। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय भी ठीक से काम नहीं कर रहा था, क्योंकि उसके अधिकार स्पष्ट ही नहीं थे अब तक। यह भी स्पष्ट नहीं था कि उसे कौन कौन से कानून भारतीय या अंग्रेजी का अनुसरण करना चाहिए, यानी कौन से भारतीय कानूनों का अनुसरण करना है, कौन से अंग्रेजी कानूनों का अनुसरण करना है। इसी समय न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने मुर्शिदाबाद के भूतपूर्व दीवान महाराजा नंद कुमार को जालसाजी के अभियोग में मौत की सजा सुना दी। अब उस समय ब्रिटिश कानून के अनुसार जालसाजी के लिए मृत्युदंड दिया जा सकता था, लेकिन भारत में किसी ब्राह्मण को मृत्युदंड देना अपराध था। नंद कुमार एक ब्राह्मण था, तो इस तरीके से किसी भी ब्राह्मण को मृत्युदंड नहीं दिया जा सकता था। इस मामले ने पूरे बंगाल में सनसनी फैला दी। अब ये जरूरी हो गया कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ संशोधन किए जाए। इसके तहत एक्ट ऑफ सेटलमेंट सत्रह सौ इक्यासी आया। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए एडमंड बर्क के सुझाव पर यह एक्ट ऑफ सेटलमेंट आया। इसे बंगाल जुडिकेचर एक्ट सत्रह सौ इक्यासी भी कहा जाता है। इसके तहत गवर्नर जनरल इन काउंसिल को सर्वोच्च न्यायालय की अधिकारिता से मुक्त कर दिया गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पर यह भी एक्ट पूरी तरीके से असफल रहा। इसके बाद रेगुलेटिंग एक्ट में व्याप्त कमियों को दूर करने के लिए सत्रह सौ तिहत्तर में दो विधेयक लाए गए। कौन कौन सा? एक डंडाज अधिनियम या विधेयक, दूसरा फॉक्स का भारतीय विधेयक। लेकिन ये दोनों विधेयक पारित ही नहीं हो सके, जिसके कारण से लॉर्ड नॉर्थ और फॉक्स की जो गठबंधन की सरकार थी उसे त्यागपत्र देना पड़ा और इस तरीके से अब एक नए एक्ट की जरूरत महसूस हुई। इन्हीं के मद्देनजर अब पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में पारित होता है। तो सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट के समय विलियम पिट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। इसके तहत सबसे पहले कंपनी द्वारा अधिग्रहित भारतीय राज्य क्षेत्रों पर ब्रिटिश ताज के स्वामित्व के दावे का पहला वैधानिक दस्तावेज हम कह सकते हैं। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर पूछा जाए कि भारतीय राज्य क्षेत्रों पर ब्रिटिश ताज के स्वामित्व के दावे का पहला वैधानिक दस्तावेज कौन था, तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी। इसमें किया क्या गया कि कंपनी के व्यापारिक और राजनैतिक क्रियाकलापों को अलग अलग कर दिया गया। इस कानून के तहत ब्रिटेन में एक नियंत्रण परिषद यानी बोर्ड ऑफ कानून की स्थापना की गई। इस नियंत्रण परिषद के जरिए ब्रिटिश सरकार भारत में कंपनी के सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंधी मामलों पर पूर्ण नियंत्रण रख सकती थी, लेकिन व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार पहले की तरह ही बना रहा। कंपनी अपने अधिकारियों की नियुक्ति और बर्खास्ती अपनी इच्छानुसार कर सकती थी। इस प्रकार से ब्रिटिश भारत पर दोहरी शासन व्यवस्था स्थापित हो गई। कौन कौन सी? एक ब्रिटिश सरकार की और दूसरा कंपनी की।
व्यापारिक क्रियाकलापों को कंपनी के निदेशकों के हाथ हाथों में रखा गया, जबकि राजनीतिक क्रियाकलापों, राजनीतिक यानी सैनिक, असैनिक व राजस्व संबंधी क्रियाकलापों के लिए इंग्लैंड में एक छह सदस्यीय नियंत्रक मंडल यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई। आप पहले भी जानते हैं कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल की अनुमति के बिना गवर्नर जनरल को किसी भी देशी नरेश के साथ संघर्ष आरंभ करने या सहायता का आश्वासन देने का अधिकार नहीं था। इन सदस्यों की नियुक्ति और जो पदच्युत थी उसका अधिकार सम्राट को सौंपा गया, ब्रिटिश सम्राट को सौंपा गया। इस तरीके से अब इस सत्रह सौ चौरासी के एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसके जो सदस्य थे चार, उस चार सदस्यों की संख्या को घटाकर अब तीन कर दिया गया। इसके अलावा केंद्रीय शासन का अनुपालन न होने पर गवर्नर जनरल को प्रांतीय सरकारों को बर्खास्त करने का भी अधिकार सत्रह सौ चौरासी के एक्ट के तहत दे दिया गया। तो हम इस तरीके से देखते हैं कि अब सत्रह सौ चौरासी के एक्ट के बाद कहीं ना कहीं अब जो गवर्नर जनरल था उसकी स्थिति काफ़ी मजबूत हो गई। रही सही कसर सत्रह सौ छियासी के अधिनियम ने पूरी कर दी। तो इस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थितियों में अपने परिषद के निर्णय को निरस्त कर अपने निर्णय को लागू करने का अधिकार प्रदान कर दिया गया। इसके साथ ही गवर्नर जनरल को प्रधान सेनापति की शक्तियां भी प्रदान की गई और यह दोनों अधिकार सर्वप्रथम किस गवर्नर जनरल को प्राप्त हुआ था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को प्रारंभ हुआ था। यानी अब गवर्नर जनरल भारत का वास्तविक शासक बन गया। उसके ऊपर केवल और केवल ब्रिटिश संसद का ही नियंत्रण होता था। सिपाहियों को नियमित वेतन दिया जाता था और इसके साथ साथ जो अंग्रेजों ने सत्रह सौ चौरासी का एक्ट आया था उसमें ये भी कहा गया था कि अंग्रेज अब नए इलाके नहीं जीतेंगे, लेकिन शायद ही इसका पालन हुआ हो। दरअसल इंग्लैंड के कारखाने में बनने वाले पक्के माल के लिए नए बाजार की जरूरत थी। कारखानों के लिए अब कच्चे माल के नए स्रोत खोजने की भी आवश्यकता थी। इन्हीं परिस्थितियों के मद्देनजर अब कंपनी यानी ब्रिटेन सरकार भारत में जल्द से जल्द एक नई कानून व्यवस्था को लागू कर देना चाहती थी और इसीलिए बैक टू बैक ये ढेर सारी सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया, चौरासी का फिर पिट्स इंडिया एक्ट आया, इसके बाद सत्रह सौ छियासी का अधिनियम आया। तो ये सब अधिनियम इसीलिए लगातार आए। तो इसके बाद दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अब तक का आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगले लेक्चर में हम चार्टर एक्ट के बारे में देखेंगे जो कि सत्रह सौ तिरानवे का, अठारह सौ तेरह का, अठारह सौ तैंतीस और अठारह सौ तिरपन का जो राजलेख यानी चार्टर एक्ट आया उसकी चर्चा करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।